जय हिंद। जैसा कि आप लोगों को पता है कि Class-11 Maths में हम लोग Mathematical Reasoning को पढ़ रहे हैं और आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग Mathematical Reasoning की जानकारी को और भी बढ़ाने जा रहे हैं। बढ़ाने के क्रम में आज हम लोग Mathematical Reasoning जो आपके RS Aggarwal book में है और उसमें जो आपका दूसरा एक्सरसाइज है, दूसरे एक्सरसाइज के प्रॉब्लम को आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बनाएंगे। हालांकि दूसरे एक्सरसाइज के बहुत सारे प्रॉब्लम को हम बना भी चुके हैं पिछले वीडियो, दूसरे वीडियो में। तो आज जो है ये आपका प्रॉब्लम नंबर 1, 2 और आपका 3 और उसके बाद 5, यानी कि 4 और 6 को मैं छोड़ रहा हूँ। छोड़ रहा हूँ इसलिए क्योंकि यह 4 और 6 आपका दूसरे वीडियो में बतलाया जा चुका है। अगर आप इसका Playlist देख रहे हैं तो आपको सब एक जगह मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमारा एक्सरसाइज में जो प्रॉब्लम शुरू होता है, इसमें हमारा पहला प्रॉब्लम जो है क्वेश्चन नंबर 1 जो है आपका टोटल आपका कंजक्शन पर टिका हुआ है। उसके बाद दूसरा प्रॉब्लम देखेंगे तो वो आपका, अ, डिसजंक्शन पर टिका हुआ है। तो कंजक्शन को थोड़ा सा याद कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। कंजक्शन जिसको हम लोग एंड को हम लोग कंजक्शन, अ, कहते हैं, और कंजक्शन के लिए हम लोग इस तरह से उल्टा ए, ए पूरा नहीं लिखते हैं, अ, इस तरह से हम लोग कंजक्शन का सिंबल ये हो जाता है आपका, है ना। ए का बीच का काट दिए तो ये आपका सिंबल हो गया। और ये पी कंजक्शन क्यू। अब इसका हम लोग ट्रूथ टेबल देखें, ट्रूथ टेबल, तो ट्रूथ टेबल में क्या कहता है कि पी कंजक्शन क्यू का क्या हाल होगा। अगर ये आपका ट्रू है, ये आपका ट्रू है तो यह भी आपका ट्रू होगा। अगर ये ट्रू है, ये फॉल्स है तो ये आपका फॉल्स होगा। अगर ये फॉल्स है, ये ट्रू है तो भी आपका यह फॉल्स होगा ट्रूथ वैल्यू। अगर ये आपका फॉल्स है, ये भी आपका फॉल्स है तो इसका ट्रूथ वैल्यू जो है आपका फॉल्स होगा। तो एक वर्ड हम लोग कर रहे हैं ट्रूथ वैल्यू, और ट्रूथ वैल्यू के बारे में हमने बताया था कि इसमें ट्रू भी है और इसमें फॉल्स भी है, यानी कि ट्रू या फॉल्स जो कुछ भी हो, या तो ट्रू होगा या तो फॉल्स होगा, वो आपका ट्रूथ वैल्यू कहलाता है। तो अब हम लोग क्वेश्चन को बारी-बारी से पढ़ते हैं और समझते हैं। जैसा कि आप लोग बोर्ड पर देख रहे होंगे कि इसमें पहला नंबर क्वेश्चन दिया गया है, पहला का पहला नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि three into five equal to fifteen. तो three into five equal to fifteen ये आपका ट्रू है। और फिर कहता है एंड, एंड है तो कहने का मतलब ये आपका कंजक्शन हो गया। और Delhi is the capital of Haryana, दिल्ली जो है कैपिटल हरियाणा का है, तो क्या सही बात है? फॉल्स न है भाई, दिल्ली तो हमारा भारतीय का क्या कहते हैं, कैपिटल है। तो ट्रू कंजक्शन फॉल्स अगर हो जाए, ट्रू के साथ जो है कंजक्शन अगर फॉल्स का हो जाए तो ये रिजल्ट जो होता है हमारा क्या होता है, फॉल्स होता है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ट्रूथ वैल्यू इसका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। इसके बाद हम लोग जाने, कहता है कि फोर लेस देन सिक्स, दूसरा कहता है फोर लेस देन सिक्स, तो ये आपका सही में ट्रू है। और उसके बाद एंड लिखिए, उसके बाद कहता है Paris is in France, Paris जो है आपका क्या है, फ्रांस में है, तो सही बात है, पेरिस आपका फ्रांस में है। तो ये इक्विवेलेंट किसके हो जाएगा, इसका ट्रूथ वैल्यू टी हो जाएगा। हम लोग लिखेंगे टी और ये आपका कंजक्शन टी हो, यानी कि टी टी हो, तो यह आपका क्या होता है, ट्रूथ वैल्यू टी ही होता है। अब तीसरा नंबर में आपका दिया गया है क्या कि six plus four greater than eight, तो six plus four greater than eight आपका ट्रू है। उसके बाद कहता है and six into four equal to fourteen, छः चौक चौबीस होता है, यह फोर्टीन लिख दिया है, तो इसका मतलब ये फॉल्स है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, फॉल्स ही हो जाएगा। अब फोर नंबर में देखिए क्या लिखा गया है कि minus three less than zero, तो minus three less than zero तो सही बात है, ये तो आपका सही बात है। और कहता है कि फोर लेस देन और equal to four and four less than और इक्वल टू फोर, फोर दोनों तो नहीं हो सकता है, समझ रहे हैं बात को, फोर जो है आपका दोनों तो नहीं हो सकता है, लेकिन कोई एक होगा। और यह जो लेस देन हम लोग लिख देते हैं ना, फोर लेस देन और इक्वल टू फोर, तो यहाँ लेस देन और में इक्वल टू ये दोनों में से कोई एक होना चाहिए। और से इसके नीचे जो है, इसके बीच में ध्यान से सुनिएगा, लेस देन और इक्वल टू हम लोग बोलते हैं, तो इक्वल टू वाला कंडीशन आ गया है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो अगर इसको ट्रू लिखते हैं तो हमारा ट्रूथ वैल्यू क्या आता है, ट्रू आता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव में हमारा दिया गया है टू लेस देन थ्री, तो सही बात है। Three is not positive integer, तो भैया थ्री तो पॉजिटिव इंटीजर है, यानी कि एक ट्रू बोला एक फॉल्स बोल दिया, तो हम रिजल्ट क्या निकालेंगे इसका, फॉल्स का ही रिजल्ट निकालेंगे। इसके बाद देखिए कि three plus six not equal to nine, three plus six not equal to nine, अरे ये तो नाइन के बराबर होता है, यानी कि यह फॉल्स बोल दिया। एंड है, एंड है आपका, और two plus five equal to seven, तो ये तो सही बोला। तो बोलने से क्या होगा, कोई दो में से एक फॉल्स होगा तो इसका ट्रूथ वैल्यू क्या हो जाएगा, फॉल्स ही हो जाएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं सेवन नंबर ये कहता है टू इज इवन, टू इज आपका क्या हो जाएगा, इवन, तो सही बात है टू आपका इवन है। इसके बाद कहता है इवन प्राइम, सही ठीक है। And Taj in in Taj is in Agra, Taj भी आगरा में है ही, तो इसका ट्रूथ वैल्यू आपका टी हो जाएगा। तो इस तरह से देखते हैं कि पहला का आंसर एफ, दूसरा टी, तीसरा एफ, चौथा टी, और फिर दो एफ के बाद एक टी आपका आता है। आप चाहें तो इसका आंसर को मिला सकते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। तो टू में देखा जाए, कहता है क्या कि write down the truth value of each of the following. तो इसमें जो है सब में और लगा हुआ है, तो और के लिए, और के लिए सिंबल हमारा ये है, और इसका ट्रूथ टेबल जो है, इसका ट्रूथ टेबल देखिए, P और Q अगर है, अगर ये ट्रू है, ये ट्रू है तो ट्रू होगा, अगर इसमें से कोई एक ट्रू है तो भी ट्रू होगा, इसमें से कोई एक ट्रू है तो भी ट्रू होगा, अगर दोनों फॉल्स हैं तभी यह फॉल्स हो सकता है। ये ट्रूथ टेबल आपने पिछले वीडियो में ही पढ़ लिया है। अब देखते हैं इससे रिलेटेड हमारा प्रॉब्लम। तो प्रॉब्लम में जैसा कि बोर्ड पर आपको दिख रहा होगा, ये दूसरा नंबर कहता है कि four into five equal to fifteen, जो कि रॉन्ग है, और कहता है, और कहने का मतलब इस तरह का symbol, four into five equal to twenty जो कि आपका ट्रू है। तो इस तरह से इसका ट्रूथ वैल्यू जो है आपका, ट्रूथ वैल्यू जो है इसका क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। पहला का ट्रूथ वैल्यू ट्रू हो जाएगा। और दूसरा देखिए, दूसरा का दूसरा नंबर, इसमें कहता है कि three plus five equal to eight, जो कि आपका ट्रू है। उसके बाद थ्री ग्रेटर देन फाइव, तो ये आपका फॉल्स है, तो इसका ट्रूथ वैल्यू भी टी हो जाएगा। तीसरा नंबर हमको देखते हैं कि टू लेस देन वन, जो कि आपका फॉल्स है, टू जो है वन से तो छोटा हो नहीं सकता है, और टू इज पॉजिटिव इंटीजर, तो सही में टू जो है आपका क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है, तो इसका truth value, truth value T हो जाएगा। और फोर नंबर हम देखें तो फोर नंबर में कहता है कि थ्री इज प्राइम नंबर और three is even number. Three prime number तो है आपका, और उसके बाद कहना है थ्री इवन है, तो ये आपका नहीं है, थ्री जो है आपका इवन नहीं है, तो इसका जो है ट्रूथ वैल्यू टी हो जाएगा फिर भी। और टू लेस देन थ्री तो सही बात है, टू जो है थ्री से छोटा है, और थ्री इज निगेटिव इंटीजर, तो ये जो फॉल्स है तो इसका ट्रूथ वैल्यू टी ही हो जाएगा। कोई दोनों में से एक ट्रू हो जाएगा तो उसका ट्रूथ वैल्यू हम लोग टी ही देंगे।
इसके बाद सिक्स नंबर में देखा जाए, ये कहता है कि two plus two equal to four, तो सही बात है, और वन इज प्राइम, ये गलत बात है, ये जो है गलत बात है, तो फिर भी इसका ट्रूथ वैल्यू टी ही हो जाएगा। अब यहाँ पर सेवन नंबर में देखा जाए, सेवन नंबर में कहता है कि four plus three greater than और इक्वल टू सेवन, तो सही बात है। अब four plus three less than और इक्वल टू सेवन, तो यह भी आपका सही बात है, दोनों सही बात है, तो इसका ट्रूथ वैल्यू टी हो जाएगा। और थ्री ग्रेटर देन फाइव, तो थ्री ग्रेटर देन फाइव फॉल्स हैं, और थ्री ग्रेटर देन सेवन, और यह भी आपका फॉल्स है, तो जिसके चलते इसका ट्रूथ वैल्यू जो है क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ये आपका नंबर एट का। तो उम्मीद करते हैं कि इसे भी आप लोग आइए अब हम लोग समझते हैं कंडीशनल स्टेटमेंट को।
लोग समझ गए होंगे।
तो कंडीशनल स्टेटमेंट जो होते हैं ना, इसका सिंबल आपका ये होता है। अब पी कंडीशनल क्यू हम लोग इसको पढ़ते हैं, क्लियर है। और इसका ट्रूथ टेबल तो आपको हमने बताया ही था। ट्रूथ टेबल में देखिएगा तो एक के वो फॉल्स होता है। कहाँ फॉल्स होता है? जब आपका क्यू फॉल्स हो और ये पी ट्रू हो तभी यह फॉल्स होता है, बाद बाकी सभी कंडीशन में जो है ये ट्रू ही होता है। अब देख लीजिए कि ये आपका P हो गया, ये आपका Q हो गया, ये P कंडीशनल Q है आपका। अगर ये ट्रू है, यह ट्रू है तो यह भी आपका ट्रू होगा। अगर ये फॉल्स है, ये फॉल्स है तो भी आपका यह ट्रू ही होगा। अगर यह फॉल्स है और यह ट्रू है तो भी आपका ट्रू ही होगा। लेकिन अगर ये ट्रू है, ये फॉल्स है तभी यह आपका फॉल्स होगा। यह कारण क्या है इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बताया है बड़े विस्तार से कि आखिर ऐसा क्यों हो जाता है भैया, इसी कंडीशन के लिए यह फॉल्स क्यों होता है, तीनों के लिए यह ट्रू क्यों होता है। तो अभी तो हम लोग इस पर प्रॉब्लम बना रहे हैं, शुरू से देखे होंगे तो निश्चित रूप से समझ रहे होंगे। तो आइए अब हम लोग देखते हैं इससे रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं Book-RS Aggarwal से। तो Book-RS Aggarwal को आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, तो इसमें कहता है कि राउट write down the truth value each of the following, जैसा कि आपको बोर्ड पर भी दिख रहा होगा। तो इसमें कहता है कि if two greater than three, तो देखिए तो टू क्या ग्रेटर देन थ्री होता है? नहीं होता है भाई, ये आपका फॉल्स हो गया। अब कहता है कि then I am the king of England, है ना, ये कहता है कि I am the king of England, मैं किंग हूँ इंग्लैंड का। बताइए कोई ऐसा आदमी है कि कह दे कि हम इंग्लैंड का किंग बनेंगे तो वो बन भी सकता है भविष्य में और नहीं भी बन सकता है।
बात समझ में रह, समझ में आ रही है ना? तो उसके मेहनत पे डिपेंड करता है ना। हो सकता है कि आप भी जो है इंग्लैंड के किंग बन जाएं, उस तरह का काम करें, उस तरह से मेहनत करें तो इंग्लैंड का किंग बन जाए। तो यहाँ दो दो कंडीशन क्रिएट होता है। आपके लिए यह ट्रू भी हो सकता है, यह फॉल्स भी हो सकता है। अब दोनों कंडीशन में आप देखिए तो इसका जो है ट्रूथ वैल्यू क्या आता है। अगर एफ टी रहे, एफ टी रहे तो भी टू ट्री ही आ, टी ही आता है, एफ एफ रहे तो भी हमारा टी ही हो जाता है। तो इसलिए इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये तो हो गया आपका पहला नंबर। अब दूसरा नंबर देखिए क्या कह रहा है कि two plus three equal to five, ये आपका ट्रू है, और then three greater than five ये आपका फॉल्स है। तो इसका ट्रूथ वैल्यू क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तीसरा नंबर हम लोग देखते हैं कि four plus three equal to eight, ये आपका फॉल्स हो जाता है, और then five plus four equal to ten, तो यह भी आपका गलत हो जाता है, फॉल्स हो जाता है। तो इसका ट्रूथ वैल्यू फॉल्स हो जाएगा। अब फोर नंबर देखते हैं हम लोग, ये कहता है टू लेस देन थ्री, तो ठीक है भैया टू लेस देन थ्री होता ही है, और थ्री लेस देन फोर, तो then three less than four यह भी ट्रू है, तो इसका ट्रूथ वैल्यू आपका टी हो जाएगा। उसके बाद फाइव नंबर हम लोग देख लेते हैं कि three plus five not equal to eight, अरे एट होता है तो यानी फॉल्स हो गया ये। If and only if four plus three not equal to seven, अब यहाँ पर four plus three not equal to seven, ये आपका यहाँ पर घुसा दिया, ये बाय कंडीशनल, यह भी आपका फॉल्स ही है। तो बाय कंडीशनल में क्या होता है, बाय कंडीशनल में दोनों ट्रू तो इसका रिजल्ट भी ट्रू, दोनों फॉल्स तो इसका रिजल्ट ट्रू। अब एक ट्रू एक फॉल्स रहे तो यह जो है फॉल्स होता है, एक फॉल्स एक ट्रू रहे तो भी यह फॉल्स होता है। तो दोनों फॉल्स होने से यह क्या हो जाएगा, हमारा ट्रू हो जाएगा। अब कहता है कि फोर इज इवेन, तो सही बात है, फोर आपका इवेन है। If and only if one is prime, तो वन इज प्राइम नंबर में नहीं रखा गया है भैया, ये फॉल्स हो गया, तो इस कंडीशन में यह फॉल्स हो जाएगा। और सिक्स नंबर जो है आपका, six is odd, six odd नहीं होता है जो कि फॉल्स है। If and only if two is odd, two हमारा ऑड होता है, टू हमारा ऑड होता है, तो क्या हो जाएगा, इसका ट्रूथ वैल्यू एफ ही हो जाएगा। तो इसमें आप थोड़ा सा सुधार कर लेंगे, जैसा कि हमने बताया कि कंडीशनल में अगर दोनों एफ होता है तो इसका ट्रूथ वैल्यू टी ही होता है, लेकिन यहाँ पर हमने गलत बता दिया है, इसको आप सुधार लेंगे, एफ एफ रहे तो इसका ट्रूथ वैल्यू जो है टी होता है। तो हुई असुविधा के लिए इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। तो शुरू में ही आपको हमने डी मॉर्गन्स लॉ को प्रूव करने के लिए बता दिया था, यानी कि ट्रूथ टेबल को जो है, ट्रूथ टेबल के माध्यम से ही हम वन और टू को प्रूव कर सकते हैं। लेकिन चलिए हम लोग ये क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर को सॉल्व करेंगे ट्रूथ टेबल के मदद से। अगर आप इसको समझ जाते हैं तो वन और टू भी आपके लिए आसान ही रहेगा, आप खुद बना लीजिएगा अगर उस वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो भी। तो इसमें जो है तीसरा नंबर हमारा जैसा कि कहा गया है कि negation of P conditional Q जो होता है यह इक्विवेलेंट होता है P and negation of Q होता है। तो इसको जो है हम लोग ट्रूथ टेबल पर ही सॉल्व करके दिखा सकते हैं। अब यहाँ पर याद रखिएगा P कंडीशनल Q अगर होता है तो इसमें फॉल्स तभी होता है जब Q हमारा फॉल्स होता है। अभी अभी हमने तुरंत बताया, मान लीजिए यह P है, यह Q है और यह P कंडीशनल Q है आपका, क्लियर है। अब इसमें यह ट्रू है, यह ट्रू है तो यह ट्रू हो जाएगा, इसमें यह फॉल्स है, यह फॉल्स है तो भी यह ट्रू हो जाएगा। अगर यह फॉल्स है, यह ट्रू है तो भी यह आपका ट्रू ही होगा, है ना। अगर हमारा यहाँ पर ट्रू है, यह फॉल्स है तो भी यह हमारा फॉल्स हो सकता है। अब P तो हमारा यही जो है P सो वही है, इसको हम चलिए एक बार फिर से लिख लेते हैं। P जो है हमारा T है, F है और यह F है और यह हमारा T है। उसके बाद निगेशन ऑफ Q आपको लिख लेना है। निगेशन ऑफ Q जो है देख लीजिए, Q का निगेशन T है तो F लिखेंगे, F है तो T लिखेंगे, T है तो F लिखेंगे, F है तो T लिखेंगे। अब इस दोनों का क्या हो जाएगा, एंड। एंड कहने का मतलब क्या हो गया, कंजक्शन। कंजक्शन अगर करते हैं यानी कि P conjunction negation of Q करते हैं तो कंजक्शन में तभी यह आपका ट्रू होगा जब दोनों आपका क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। ट्रू और फॉल्स को फॉल्स ही लिखेंगे, फॉल्स और ट्रू को फॉल्स ही लिखेंगे, फॉल्स और फॉल्स को फॉल्स ही लिखेंगे और ट्रू ट्रू को ही ट्रू लिख सकते हैं। ये हमारा कौन कहता है, ये हमारा कंजक्शन कहता है। लेकिन यहाँ पर P कंडीशनल Q है और इसके पहले देखिए negation of P condition conditional Q है, तो negation of P conditional Q आप निकालिए, है ना। ये देखिए T है इसका ट्रूथ वैल्यू तो फॉल्स हो जाएगा, इसका वैल्यू T है तो यह फॉल्स हो जाएगा, इसका वैल्यू T है तो यह फॉल्स हो जाएगा और इसका F है तो यह T हो जाएगा। तो देख लीजिए लास्ट वाला जो है आपका दोनों इक्विवेलेंट है कि नहीं।
ये दोनों क्या है आपका इक्विवेलेंट हैं और इसलिए हम इसको इसी तरह से प्रूव करके दिखा सकते हैं। अब इसके बाद हमारा जो है अगला चीज़, तो negation of P biconditional Q जो है आपका, ये कहता है क्या इक्विवेलेंट हो जाएगा किसके, P and negation of Q, उसके बाद और Q and negation of P। तो इसको भी हम लोग ट्रूथ टेबल बनाकर ही दिखा सकते हैं। तो चलिए इसका ट्रूथ टेबल हम लोग बनाते हैं। तो बनाने के लिए क्या करेंगे, P ले लेंगे, Q ले लेंगे। चलिए P Q ले लिए, अब P बाई कंडीशनल हम लोग Q ले लिए, ले लिए। अब देखा जाए कि अगर यह ट्रू हो, यह ट्रू हो तभी यह ट्रू होगा, अगर यह फॉल्स हो, यह फॉल्स हो तब भी यह ट्रू होगा, अगर यह फॉल्स हो, यह ट्रू हो तो यह आपका फॉल्स हो जाएगा, अगर यह ट्रू है, यह फॉल्स है तो यह आपका फॉल्स हो जाएगा। ये चीज़ तो आप लोग जान ही रहे हैं ट्रूथ टेबल में। अब चलिए इसका यहीं पर हम लोग निगेशन ले लेते हैं, negation of P biconditional Q ले लेते हैं। देखिए इसमें ट्रू है तो फॉल्स, ट्रू है तो फॉल्स, ट्रू है तो ट्रू, फॉल्स है तो ट्रू और फॉल्स है तो ट्रू, है ना, निगेशन तो यही कहता है। अब इसमें आते हैं P और P and negation of Q। तो चलिए Q का निगेशन हम लोग निकाल लेते हैं। तो Q का जो निगेशन है आपका यहाँ से मिलेगा, यह टू है तो फॉल्स लिखेंगे, F है तो T लिखेंगे, T है तो F लिख देंगे और F है तो इसको हम लोग T लिख देंगे। इसके बाद निगेशन ऑफ P भी चलिए निकालिए लेते हैं, है ना, इसको भी निकाल लेते हैं। तो P जो है T F F T है, तो ये हो जाएगा F T T F हो जाएगा, क्लियर। अब अगले स्टेप में P and negation Q हम लोग निकालते हैं। क्या निकालते हैं, P and negation Q हम लोग निकालते हैं। एंड में क्या होता है, ट्रू तभी होता है जब दोनों ट्रू होता है। तो P देखिए, यहाँ से P को देखिए और यहाँ से निगेशन Q को देखिए, इस दोनों में जहाँ दोनों ट्रू होगा तभी हम ट्रू लिख सकते हैं। तो खाली लास्ट में हम ट्रू देख रहे हैं, बाद बाकी दोनों में से कोई ना एक ना एक फॉल्स है ही, तो ये सब जो है आपका फॉल्स में चला जाएगा। इसके बाद अगले स्टेप में हम लोग क्या करते हैं कि Q लेते हैं एंड निगेशन ऑफ P लिखते हैं।
तो Q देखिए यह T है और निगेशन ऑफ P यहाँ है, तो इस दोनों में हम लोग जहाँ दोनों ट्रू होगा वहीं ट्रू लिख सकते हैं, बाद बाकी सब जगह फॉल्स ही लिखेंगे। तो देखिए यह भी मैच नहीं कर रहा है, यह भी मैच नहीं कर रहा है, सिर्फ यहाँ ट्रू ट्रू दिख रहा है हमको, तो सिर्फ ये वाला ट्रू हो जाएगा, बाद बाकी सब जो है आपका फॉल्स हो जाएगा। अब लास्ट स्टेप में हम दोनों का क्या ले लेते हैं, दोनों को और से जोड़ देते हैं। तो P and negation Q और Q and negation P, तो दोनों को हमने जोड़ा है और से। तो और कहता है कि दोनों में से कोई एक T होगा तो T हो जाएगा, ट्रूथ हो जाएगा। ये दोनों फॉल्स हैं तो यह भी फॉल्स, ये दोनों फॉल्स हैं तो यह भी फॉल्स, दोनों में से एक ट्रू है, दोनों में से एक ट्रू है तो ट्रू हो जाएगा। अब मिलाइए, ये जो आपका कॉलम है इस कॉलम को हम इस कॉलम से मिलाते हैं। ध्यान दीजिए एफ एफ टी टी आया हुआ है, यहाँ भी एफ एफ टी टी आया हुआ है, तो इसका मतलब दोनों क्या हो गया, इक्विवेलेंट हो गया। इस तरह से हम लोग इसको प्रूफ करके दिखा सकते हैं। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, सिक्स आपका ऑलरेडी सिक्स के लिए एक स्पेशल वीडियो हमने बना दिया है, है ना, आप चाहें तो उसको आराम से देख सकते हैं। यह इसके बाद वाला वीडियो में हमने सिर्फ एक वीडियो बनाया है जिसमें सिर्फ इसी प्रॉब्लम का हमने डिस्कशन किया है। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं विराम देता हूँ। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।